मूविंग ऑन, अब हम पढ़ रहे हैं नेक्स्ट लाइन से 137 से, जहाँ पे चौसर हमें prioress के बिहेवियर के बारे में बता रहा है। And securely she was of great disport. Securely means certainly, surely, यकीनन। She was of great disport means she was of great, कह लें कि वो बहुत चेयरफुल थी। She was of great temper, अच्छे टेम्पर की थी, स्पिरिट उसके अच्छी मैनर की थी, ज़िंदा दिल थी। And full pleasant, pleasant mean agreeable and amiable of port. Port means manner या बिहेवियर। वो अपने बिहेवियर में बहुत ज़्यादा एमिएबल थी, स्वीट टेम्पर्ड थी। नेक्स्ट है and pained hire to counterfeit cheer. Cheer means manner of court. Next line से इसका लिंक है, counterfeit cheer of court. Court means जो कोर्टली मैनर्स हैं, रॉयल कोर्ट के जो मैनर्स हैं, शाही तौर तरीके जो हैं, उसको पेंड मीन्स पेंड, तकलीफ़ उठाती थी। Hire means herself, counterfeit means to copy. Courtly manners को कॉपी करने के लिए वो बहुत तकलीफ़ उठाती थी, पूरी कोशिश करती थी कि वो चर्च के जो सॉरी जो रॉयल कोर्ट है उसके मैनर्स को कॉपी करे। And to been statelish, statelish means royal of manner. And to been, been means be, holden, holden means valued, digni, digni means worthy of reverence, reverence means respect, ताकि उसकी रिस्पेक्ट की जा सके। She she tried she tried to copy the latest fashions of the little fashions of the royal court so as to be deemed stately in her demeanour, ताकि वो अपने बिहेवियर में, इन हर बिहेवियर, अपने बिहेवियर में वो स्टेटली लग सके, वो शाही लग सके। And to be regarded worthy of reverence, ताकि उसकी इज्जत बढ़ सके। वो कॉपी करने की कोशिश करती थी रॉयल फैमिली के मेंबर्स के फैशंस को, ताकि उसकी जो है इज़्ज़त बढ़ सके। चौसर ने यहाँ पे फिर सटायर यूज़ किया है, क्योंकि एक नन से, एक रिलीजियस पर्सनैलिटी से जिसने अपनी सारी ज़िंदगी जो है वो डिवोट कर दी हुई है रिलीजन को, उसे एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट लाइन्स है, but for to spoken of her conscience. Conscience means उसके ज़मीर की बात करें, उसके बारे में बात करें, उसके नेचर की, तो she was, ये लाइंस भी इंपॉर्टेंट है, she was so charitable and so piteous, यानी कि वो इतनी चैरिटेबल थी और इतनी पिटी करती थी लोगों पे, इतनी रहम खाती थी लोगों पे। She would weep that she, कि वो रो कि वो रो पड़ती, if that she saw a mouse, अगर वो कोई चूहा देख लेती, कॉट इन अ ट्रैप, ट्रैप में फंसा हुआ if it were dead or bleed अगर वो मर जाता या ब्लीड करा होता यानी ज़ख्मी होता तो वो देख के रोना शुरू कर देती। She used to begin she would begin to weep if she saw a mouse if she saw a mouse caught in a trap whether dead or bleeding किसी को रोता uh, रोना शुरू कर देती अगर किसी चूहे को वो जो तकलीफ़ में देख लेती तो वो एनिमल राइट्स के लिए भी बड़ी कंसर्न थी कह सकते हैं आप। नेक्स्ट है। तो यहाँ पे चौसर हमें उसका एमिएबल नेचर दिखा रहा है क्योंकि वो एक रहम दिल औरत थी। ये ये शो करता है कि वो एक रहम दिल औरत थी। नेक्स्ट शो करते हैं। नेक्स्ट है। Of small hounds had she that she fed with roasted flesh or milk and wastel bread. तो चौसर हमें यहाँ बता रहा है कि हाउंड्स होते हैं कुत्ते जो होते हैं, शिकारी कुत्ते, वो उसने रखे हुए थे जिनको वो फेड कर फेड मतलब फ़ीड करती थी। रोस्टेड फ्लैश यानी कि रोस्टेड गोश्त के साथ उनको खिलाती थी, उनको मिल्क फ्रेश मिल्क खिलाती थी और ब्रेड खिलाती थी। Wastel bread means bread of fine flour अच्छे ब्रेड की, अच्छी ब्रेड खिलाती थी। यहाँ पे एक्चुअली अगेन जो है, आप कह सकते हैं कि सटायर यूज़ हुआ है। इस पे दो तरह के क्रिटिसिज्म मौजूद है। कोई कहता है कि कुछ क्रिटिक्स कहते हैं कि ये बहुत ज़्यादा हम्बल थी, बहुत ज़्यादा पिटी करने वाली थी, बहुत ज़्यादा रहम सिंपैथेटिक औरत थी। इस वजह से ये जो है चूहों को चूहों का ख्याल करती थी, जानवरों का ख्याल करती थी, हाउंड्स का ख्याल करती थी कि उनको खिलाती पिलाती थी। लेकिन दूसरी तरफ हम देखेंगे कि ये सटायर भी यूज़ हुआ है। वजह यह है कि उस टाइम पे मिडीवल ईरा में जबकि हंड्रेड ईयर्स वॉर चल रही थी, पेजेंट्स रिवॉल्ट चल रहा था और ब्लैक डेथ चल रही थी, वहाँ पे लोगों के खाने के लिए पैसे नहीं थे, लोगों के खाने के लिए चीज़ें नहीं थी और ये कुत्तों को जो है वो रोस्टेड जो है वो फ्रेश मिल्क पिला रही है, रोस्टेड फूड खिला रही है। तो यहाँ पे सटायर यूज़ हुआ है, चौसर ने उसको सटाराइज़ किया है, यहाँ पे उसको तंज किया है क्योंकि इंसानों के खाने के लिए पैसे नहीं है और वो एक नन होके एक हाउंड्स पर जो है वो इतना ख़र्चा कर रही है। नेक्स्ट लाइन्स हैं, But sore wept she if one of them were dead. One of them means any of them were dead. अगर उनमें से कोई मर जाता तो वो रोती। और if man smote, smote होता है टू बीट, मारना, it with the yard smite, अगर कोई इसको स्टिक से मारता तो भी वो रोती, अगर इन कुत्तों को कोई स्टिक से मारता तो वो रोती। And all was conscience and tender heart. तो यहाँ पे चौसर फिर कह रहा है कि this sympathy for animals was the result of her good temper and her good good heart, tender heart. उसके दिल, अच्छे दिल का नतीजा था। नेक्स्ट लाइन्स हैं 151। 150 तक तो हमें उसके कॉन्शियंस यानी कि उसके बिहेवियर के बारे में बताया गया। नेक्स्ट लाइंस में जो है चौसर हमें बता रहा है, नेक्स्ट 150 से आगे चौसर हमें उसकी फ़िज़िकल अपीयरेंस बताएगा।